वेल्कम फ्रेंड्स आज हम लोग छोले बटूरे बनाएंगे उसके लिए सबसे पहले हमको बटूरों के लिए आटा गुंद के रखना है उसके लिए मैंने 400 ग्राम मैं दाली हूँ उसमें एक टेबल स्पून यिस्ट दाली हूँ और एक कटोरी भर के रवा दाली हूँ और आदा चमच नमक दालके इसको हमें गूंद लेना है पहले इन सब को चमच से मिला लेना है बाद में फिर पानी दालके आटे को अच्छे से गूंद लेना है अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी दालके हम इसको डो बनाएंगे राटे को अच्छे से गुन लेना है यह हो गया है अभी इसको एक गंटे के लिए हम डाक के रख देंगे इसके बाद हम छोलो की तयारी करेंगे इसके रात बर बिगव के रखा है और अभी इसके बॉइल करना है इसलिए मैंने और आफ़ी बॉइल ले छोलो को गला लेना है फोड़े से कोकम डाल दिये है चार पास समेन तुकडे आधा टे-सपटून हलती डाल के और नमक डाल के आधा ठे-सपटून उसे हमें बॉइल कर लेना है छोलो को गला लेना है एक आलू भी दालना है छील के अख्छा यह देखे इस तरह से मिला के इसे बन करके सिटी लगा लेना है मसालो में टमाटर कांदा हरी मिर्ची और थोड़े बहुत लस्तन रखके और अक्खा दनिया जीरा और सौफ इने भून के पीस लेना है इन मसालो के साथ यह देखे हमारे बड़ चने गल गए है अब जो आलू है उसे हमें तोड के दालना है इसके इंदर इस तरह से चमत से त देखे, वैसे तो बहुत सारे तरीके है छोले बनाने के ये मेरा तरीकए है इसमे मैंने आलू भी डाली हूँ एक तो ये बहुत ज़ादा ही टेस्टी बनता है इस तरह से छोले बनाएंके तो बहुत मज़ेदार बनते हैं अब एक कड़ाई में तेल गरम करके इसमें हमें तेज पत्ता दो दाल के दो दाल चीनी दाल के इसे फ्राइ करना है थोड़ा सा गरम होने के बाद में इसमें हमें कांदा डालना है आदा कांदा बारिक काटके डालना है कांदा लाल हो जाएगा तो इसमें हमें एक टेबल स्पून अद्रकलसन का पेस्ट दालना है यह देखे लाल हो गया है पेस्ट दालके उसे भून लेना है अच्छे से अब जो मसाले हमने पीस के रखे हैं उसे एड़ करना है अधी के इस तरह से दिरे दिरे दालना है सारे मसालों को अच्छे से भूनना है इसका पानी सुकने तक इससे भूनना है इसमें थोड़े लाल मसाले भी दालने है हमें उसके लिए सबसे पहले हमें देड़ टीस्पून लाल मिर्च पाटर दालूंगी एक टीस्पून गरम मसाला दालूंगी और आदा टीस्पून हल्दी का बाउडर दालूंगी बॉrig कुछ ते हलदी हमने पहले भी दाल चुके हैं C बॉइल करने के टैंब इसलिए आदाटी स्पूनी दाल की को अब इसे मिला लेना है अच्छे से और इसका पानी सुकने तक, हम crappy प्राइक करने हैं यह देखिए इसका पानी सूख चुका है अभी हमने जो बॉयल करके रखा है चनों को उसको इसमें एड़ कर लेना है इस अच्छे से मिला लेना है और अगर आपको और पतला चाहिए तो आप लोग इसमें पानी दाल सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आया है देखिए इसको थोड़ा बॉयल कर लेना है नमक स्वादा नुसार डालना है इसके बाद कसूरी मेती एक टेबल स्पून लेके भून कर उसे हाथ से ही पीस लेना है अब हमारे छोले जो रेडी हो चुके हैं उसके उपर डाल देना है इसे और अच्छे से मिला के ढाके रख देना है हमारे छोले रेडी हो गए है अब जो आटा हमने ढाक के रखा है उसे हमें निकालना है यह देखिए एक गंटे बाद यह फोग गया है अच्छी तरह से फर्मेंट हो चुका है इसे और थोड़ा सा गुनने के बाद इसमें से छोटे छोटे पेड़े निकालके हमें बटूर के लिए बेलना है इस तरह से और कडाई में पहले से इस तेल गरम करके रखना है मीडियम फ्लेम पे भटूरे को फ्राइग करने के लिए इस तरह से अराम नयुक्ति दालना है और उसके फुगने तक आपी अपर आप तर इसे अपर ना है ये देखे कितने अच्छे से फुग गई है हमारे भटूरे कितने अच्छे से फुग गई है इस तरह से हर एक भटूरे को हमें बनाना है फ्राइ करना है फुगने के बाद इन्हें बाहर निकाल लेना है बटूरे इसी तरह हमें फ्राय करके निकाल लेना है तो यह रेडी हो जाएंगे भूब है बहूत सारे लोग मेरे वीडियो देखते तो हैं पर सब्सक्रास नहीं करते और शेख धना कि यह देखिए हमारे बाटूरे कितने अच्छे से फूल रहे हैं तो दो कलर भी एच्छा हो गया है मज़त कलर भी आता है इसका बाटूरे सारे रएडी हो गए और छोले भी रएडी हो गए हमारे यह देखिए यह टम्टिंग डिशे कितनी you know the drill, like, share, subscribe and press the bell icon, thank you